आजकल एक बड़ी चर्चा चल रही है। वह चर्चा है एक एमपी द्वारा parliament के अध्यक्ष का parliament से बाहर डिसिप्लिनरी एक्शन के अंतर्गत निकाल देने के बाद सारे जो जितने लगभग 141 एमपी हैं वो सदन के बाहर इकट्ठे हुए हैं। उनमें सभी तरह के जनप्रतिनिधि जिन्हें हम कहते हैं, यानी कि अपनी जनता का प्रतिनिधि करते हैं, 5 लाख 10 लाख ग्यारह बारह जितना भी वोटर्स उनके हिस्से में है, उनमें से एक प्रतिनिधि अध्यक्ष महोदय के जो वाइस प्रेसिडेंट भी हैं, उनके मिमिक्री कर रहे हैं, उनकी नकल उतार रहे हैं, उतार रहे हैं बहुत ही भद्दे तरीके से, और बाकी सब देख करके हंस रहे हैं। और एक महाशय जिनको प्राय प्राय सभी जानते हैं, वो उसको अपने मोबाइल फ़ोन में रिकॉर्ड करने की कोशिश भी कर रहे हैं, ऐसा लगता है। अजीब दास्तान है। पार्लियामेंट्री जिसे हम डेमोक्रेसी कहते हैं, उसका अंत हमेशा कुछ इसी तरह से होता है। दुनिया की पहली डेमोक्रेसी, आज के तरीके वाली डेमोक्रेसी ग्रीस में जूलियस सीजर के टाइम में थी। और ये भी हम जानते हैं कि जूलियस सीजर को parliament में उसके ही पार्लियामेंटेरियन ने चाकू के घाव सबने लगाए, उस पर अटैक किया। और जब उन्होंने अटैक किया तो अपने सबसे विश्वसनीय, जिसको वो अगला अगला जूलियस सीजर बनाना चाहते थे, ब्रूटस, वो उनकी तरफ दौड़े और फाइनल चाकू उसने मार दिया। वो जो कटार, चाकू, नाइफ जो कुछ भी रहा होगा, सबने उसको मार कर के श्रेय लेना चाहा। एक ने कहा मेरे चाकू से मरा है, दूसरे ने कहा मेरे चाकू से मरा है। ये डिसाइड करने के लिए वो पहला पोस्टमार्टम हुआ।
और उस पोस्टमार्टम पे ये पाया गया कि जो लीवर में लगा है घाव चाकू का, वो फैटल है। और वो जो लीवर में घाव लगा था, जो छाती से थोड़ा सा नीचे राइट दाईं तरफ था, वह ब्रूटस ने मारा था। उसके अत्यधिक विश्वसनीय व्यक्ति ने ही वो घाव मारा था जिसके पास सीजर अपनी मदद के लिए दौड़ा था। तो डेमोक्रेसी के इतिहास में ऐसा ही होता आया है सब जगह। शायद ही कोई दुनिया का parliament रहा हो जहाँ पे हाथापाई न हुई हो, जहाँ पे लड़ाई न हुई हो। और विभिन्न प्रकार के नज़ारे आप उनको यहाँ देख सकते हैं। डेमोक्रेसी का आइडिया जब लोगों में आया तो लोगों को लगा, हम सबको भी लगा कि इससे अच्छा कोई भी रूल करने का, जनता पर शासन करने का तरीका नहीं हो सकता। पक्ष होगा, विपक्ष होगा, कुछ निरपेक्ष होंगे, कुछ सापेक्ष होंगे, और सब बातें मिलकर के शायद कुछ अच्छे निर्णय हो पाएंगे लोगों के बीच में, लोगों के फायदे के लिए, सबके लिए, क्योंकि उसमें सबका सबकी भागीदारी है। ये भागीदारी का कॉन्सेप्ट रहता है। लेकिन वस्तुतः हर डेमोक्रेसी में फाइनली जाकर के, चाहे वो रशिया हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे युगांडा हो, चाहे कीनिया हो, जो लोग लोगों से चुन करके आते हैं उनमें से कोई ना कोई उस सत्ता पे इस प्रकार, या उन लोगों से बाहर से कोई सत्ता से इस प्रकार, पाकिस्तान और कीनिया वगैरह में कई बार देखते हैं, युगांडा वगैरह में कई बार देखा है कि सैनिक अधिकारी उस पर शासन कर लेते हैं, अपने कब्जे में कर लेते हैं। ये सोचने की बात है कि ये सब क्यों होता है, क्यों वो लोग जो समाज में आते हैं और ऐसा उनको आभास देते हैं, हम आपके भले के लिए आपको parliament में, संसद में रिप्रेजेंट करेंगे, और वहाँ जाकर के वो सिर्फ अपने पक्ष की बातें, अपने पार्टी के पक्ष की बातें या अपने व्यक्तिगत स्वार्थ के बस के बातें अंततोगत्वा उसमें सब, सब में मैंने देखा है कि व्यक्तिगत स्वार्थ ही हावी हो जाता है। खैर, कुछ तो ये व्यक्ति का स्वभाव है, व्यक्ति नेचर से ही स्वार्थी है। कुछ शायद इसलिए है कि कोई भी अच्छा व्यक्ति, इससे पहले मैं आइजनहावर जो सुप्रीम कमांडर थे सारे वाइट्स की रेस के, जब दूस-, दूसरा विश्व युद्ध हुआ यूरोप और अमेरिका के जो कंबाइंड आर्मी थे उसके सुप्रीम कम-, कमांडर थे आइजनहावर। तो आइजनहावर ने एक चीज़ कही थी कि भाई ये बुराई हमेशा इसलिए छा जाती है क्योंकि अच्छा व्यक्ति अपनी अच्छी अच्छाई से इतना प्यार करता है कि वो दूसरों के हित में अपने हित में भी बुरा नहीं बनना चाहता, वो अपने अच्छाई को पकड़ के बैठा रहता है। हालाँकि उनके नंबर ज़्यादा होते हैं, अच्छे लोगों के हमेशा समाज में नंबर बहुत ज़्यादा होते हैं और बुरे लोगों के कम। लेकिन अच्छे लोग अपनी अच्छाई से इतना ज़्यादा प्यार करते हैं कि वो अच्छे बने रहते हैं, कुछ करते ही नहीं। इसलिए बुरे लोग छा जाते हैं, वो चाहे दस हो परसेंट हो, बीस परसेंट हो, वो छा जाते हैं। क्योंकि अच्छे लोग तो बोलेंगे नहीं, बोलेंगे तो वो अच्छे नहीं रहेंगे, लड़ेंगे तो अच्छे नहीं रहेंगे। तो हर समाज में यही रहता है। तो इसलिए पॉलिटिक्स में भी वो अच्छे लोग नहीं आते, वो अपनी अच्छाई से प्यार करके अपने घर बैठे रहते हैं। और जो उच्छृंखल लोग हैं, जिन्हें हम बुरा लोग कह सकते हैं, या जिनका अच्छाई में विश्वास नहीं है, बुरा लोग नहीं कहूँगा मैं, जिनका अच्छाई में विश्वास नहीं है, वो लोग पॉलिटिक्स में आ जाते हैं और उन्हीं लोगों में से फिर लोग डेमोक्रेट इलेक्ट होकर ऊपर पहुँचते हैं। वो अपना क्लाउट बनाते हैं। क्लाउट जाति के आधार पे हो सकता है, धर्म के आधार पे भी हो सकता है, किसी भी आधार होकर के, क्योंकि उनका एक ही निहित स्वार्थ है कैसे न कैसे parliament में पहुँचना। तो इसलिए जितने भी अपभ्रंशित लोग हैं, चाहे वो यानी कि जो उस अच्छाई में विश्वास करने वाले लोग नहीं हैं, यानी कि जो जो भी समाज के बनाए हुए नियम, अधिनियम, अच्छी बातें जिससे कि समाज का व्यवहार अच्छा चल सके, उसमें विश्वास करने वाले नहीं हैं, वो लोग इसका मौका उठाते हैं क्योंकि उसको फॉलो करने वाले तो आगे आ नहीं रहे। तो इसलिए फाइनली पार्लियामेंट्री ने, parliament में उन लोगों को का की ही ज़्यादा मात्रा हो जाती है सब पार्टियों में। पार्टी मतलब नहीं है, पार्टी तो उनके लिए आप देखते ही हैं, आज कोई बीजेपी में है, दूसरे दिन कांग्रेस में है, तीसरे दिन इधर है, चौथे दिन उधर है। ये सिद्ध करता है कि ये लोग वो लोग हैं जो सिर्फ सत्ता के लिए हैं। उनमें से कोई भी आपकी और हमारी अच्छा करने के लिए नहीं है, वो अच्छे लोग नहीं हैं, वो सत्ता के लोग हैं, सत्ता से प्यार करने वाले लोग हैं। तो यानी कि जो सत्ता से प्यार करने वाले लोग हैं, जिन्होंने दूसरों के ऊपर रोब चलाना है, दूसरों को दिख, दिखाना है कि हम बड़े हैं आपसे, हम आपके लिए कर रहे हैं, हम आपको खाना दे रहे हैं, हम आपको ये कर रहे हैं, इस तरह की भावना वाले तुच्छ लोग, ऐसी भावना वाले तुच्छ लोग वो पॉलिटिक्स में आते हैं, जिनके सामने स्वयं अपने अहंकार और स्वार्थ के सिवाय किसी चीज की भी इंपॉर्टेंस नहीं है, वही लोग प्रेरित होते हैं पॉलिटिक्स में जाने के लिए। अब ऐसे लोग जब पॉलिटिक्स में आते हैं तो वो बहुत सी बातें सीखते हैं, लोगों को कैसे खुश करना है, लोगों को कैसे वोट मांगना है, तो वो अलग-अलग तरह से अपने एजेंडे और वो सब बनाते हैं, जिससे कि पब्लिक का रुझान उनकी तरफ सो सके। उनको गलत और सही से कोई मतलब नहीं है, उनको किसी के भले या बुरे से कोई मतलब नहीं है। वो समाज सेवक नहीं है। समाज सेवक तो समाज की सेवा कर रहा है, कहीं बैठ के, जंगल में बैठ करेगा वो तो जाके, कहीं स्कूल खोल के बैठेगा बच्चों के लिए, गरीबों के लिए, कहीं बच, गरीब बच्चों को खाना खिला रहा होगा, कुछ बूढ़ों की सेवा कर रहा होगा। वो तुम्हारी पॉलिटिक्स में क्यों आएगा? उसको समय ही नहीं है इतना कि तुम्हारी पॉलिटिक्स में आ सके। सो अच्छे व्यक्ति जो है वो अपने अच्छे से पन से प्यार भी करते हैं और अच्छे काम करते रहते हैं समाज में। <clears throat> उनको दूसरों पे राज करने की या दूसरों पर सत्ता जमाने की कोई आवश्यकता नहीं है। यह उनकी एक गलती भी है और अच्छी बात भी है। अब सारे parliament में पहुंच गए वो लोग जो इस डेफिनेशन के अनुसार, मैं वैसे नहीं कह रहा कोई इसका बुरा न माने, जो उस डेफि-, सामाजिक डेफिनेशन के हिसाब से अच्छे लोग नहीं हैं।
जो व्यक्ति सत्ता से प्यार करने वाले हैं, दूसरों पे अपना शासन चलाने वाले हैं और उसी का उनका जीवन का ध्येय है, उसी में उनको आनंद आता है, वो लोग चले जाते हैं पॉलिटिक्स में। और ऐसे लोगों में अपभ्रंशित लोगों का नंबर बहुत ज़्यादा होता है। <clears throat> कि मानसिक अपभ्रंशता में, मैं अपभ्रंशता से ये नहीं कह रहा कि एबनॉर्मल है, लेकिन वो ट्रेट्स उस तरह से उन्हीं में तो होगा ना कि दूसरों पे सत्ता जमा जाए, दूसरों को लीड किया जाए, दूसरे हमारे पीछे जयकारा लगाएं, दूसरे हमें वोट दिलवाएं, करें और इस तरह अपने जो महत्वाकांक्षी बने। तो ये सब बनना एक अच्छे और अत्यधिक वैचारिक व्यक्ति का काम नहीं है, वो उसमें उसको इसमें कोई आनंद नहीं आएगा। अब इस तरह के लोग पहुंच जाते हैं parliament में, यानी कि उनकी विजन सिर्फ अपने से पांच इंच ज्यादा, छह इंच ज्यादा से अधिक नहीं होती। वो एक ऐसे दायरे में रहते हैं जिसमें सिर्फ वो स्वयं को देख सकते हैं, स्वयं का ही प्रतिबिंब चारों तरफ देखते हैं। और वो दिनों दिन जैसे जैसे लोग उनके सपोर्टर बनते जाते हैं, जैसे जैसे लोग उनके पीछे और लगते जाते हैं, खड़े होते जाते हैं, वैसे वैसे उनके प्रतिबिंब बढ़ते जाते हैं और वो प्रतिबिंब फिर अपने क्रिएट भी करते रहते हैं रिप्रेजेंटेटिव। और उस तरह पूरे एक जिले पे या डिस्ट्रिक्ट में जितनी भी एक सीट की वोटिंग होती है वहां पे अपना आधिपत्य जमा लेते हैं। अब इनका नए तो इंटरेस्ट है उनका भला करने के लिए, क्योंकि वो प्रवृत्ति नहीं है, वो तो अच्छे लोग कर रहे हैं, जो भला देखो समाज में हो रहा है वो अच्छे लोगों से हो रहा है। टाटा हैं, अच्छे व्यक्ति हैं, अंबानी, अडानी, ये सब अच्छे व्यक्ति हैं जो अपने काम से काम रख रहे हैं, अपना बिजनेस बढ़ा रहे हैं। समाज ने सिखाया है कि बिजनेस होना चाहिए तो बिजनेस कर रहे हैं, उस बिजनेस से लोगों का फायदा ही तो हो रहा है ना। तो ये लोग फिर उनको भी अपने नीचे लेते हैं। तो वो लोग भी इस डर के कारण, क्योंकि अच्छे लोग हैं बेसिकली, इस डर के कारण कि यार ये नुकसान करेंगे, चलो भाई इनकी बात मान लो। ऐसे ही सारा समाज। अब दूसरी समस्या सबसे बड़ी ये है कि जो इनके नीचे करने वाले, काम करने वाले लोग हैं, जिनको I A S, I P S, I F S जो भी नाम दे दीजिए, कैडर, अंडर सेक्रेटरी, सेक्रेटरी जो भी है, वो लोग भी वो ही लोग आते हैं जो लाखों लोगों में कंपीट करके, देखिए आ, कौन व्यक्ति चाहे कि मैं लाखों लोगों में कंपीट करके एक बनूं? ये भावना कितनी गलत है, आप सोचो, थोड़ा थोड़ा सोच के देखिए। इंसानियत में हमेशा हर संस्कृति सभ्यता में बराबर की बात कही गई है। हमने तो हर एक को इक्वल का भगवान माना है, एक को ब्रह्म द्वितीय नास्ति, एक ही ब्रह्म है, द्वितीय है ही नहीं, इसलिए सब बराबर है। इससे ज्यादा बड़ी बात और क्या हो सकती है। लेकिन अब ये व्यक्ति, <coughs> कुछ व्यक्ति मानते हैं कि हम विशेष हैं, हमको तो दूसरों पे राज ही करना है, एडमिनिस्ट्रेशन करना है, इसलिए इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में जाना है या पुलिस में जाना है या किसी में भी जाना है। देखो कितनी विचित्र बात है। वो लाखों लोग के बीच में साल साल, डेढ़ डेढ़ साल, दो दो साल बैठ के पढ़ाई करते रहते हैं, बार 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 अटेम्प्ट करते रहते हैं, कभी न कभी सिलेक्ट हो जाते हैं। अब ऐसे व्यक्ति से आप क्या क्या अपेक्षा रखेंगे? वह व्यक्ति स्वयं अपने इस अहंकार से कि मैं सब में कुछ स्पेशल हूँ, लाखों लोगों में एक स्पेशल आदमी हूँ और मुझे ये व्यवस्था मिली है और मैं लोगों को एडमिनिस्टर करने के लिए आया हूँ, सेवा के लिए नहीं। अंग्रेज तो अच्छे थे, उन्होंने नाम रखा था इंडियन सिविल सर्विसेज, लोगों के सेवक। अब तो हमारे एडमिनिस्ट्रेटर हैं मारल के, तो वो भी उनके साथ में जो उनके काउंटर पार्ट सरकार में मिलते हैं वो भी उनको वैसे ही मिल गए। अब एक तरफ सत्ताधारी जिनको सत्ता से प्यार है, और दूसरे जो छोटे स्तर पे लोगों को अपने नीचे रखना चाहते हैं, एडमिनिस्ट्रेट करना चाहते हैं, वो उनका मानना है कि लोगों में इतने इतनी ताकत नहीं है कि वो अपने ध्यान रख सके, इसलिए उनको किसी एडमिनिस्ट्रेटर की जरूरत है, वो इसलिए बने। उनको भी ये नहीं सिखाया जाता कि आप सेवा के लिए हैं, लोगों के लिए। आपके स्तर में और एक क्लास फोर के स्तर में कोई फर्क नहीं है, इतना ही अंतर है कि वो क्लास फोर कम पैसे लेकर के काम कर रहा है, आप ज़्यादा पैसे लेकर काम कर रहे हो, काम आपका दोनों का एक ही है, समाज की सेवा। तो उनको एक नए पंडित क्रिएट कर दिए हमने, नए ब्राह्मण। तो मैं कहता ही हूँ कि I S, I P S और ये सब है, ये नियो ब्राह्मण्स हैं। तो एक तरफ तो आपने खड़े किए नियो ब्राह्मण्स और एक तरफ आपने कर दिए नंद, जिससे चंद्रगुप्त मौर्य लड़ा था, चाणक्य लड़ा था, तो उस तरह से चारों तरफ हमने नंद, कंस ये सब बना दिए, वो सब parliament में आ गए। सारा कौरव समाज जो है वो parliament में आ गया। अब उनका द्वंद्व अपने अपने स्वार्थ के लिए होता है, वो सब राजनीति है। तो वो राजनीति तब महाभारत के रूप में, अब वही महाभारत रोज हमारे parliament में होता है।
इन्हीं में से कोई भीष्म पितामह बनता है, इन्हीं में से कोई शिखंडी बनता है, इन्हीं में से कोई अर्जुन है, इन्हीं में से कोई धृतराष्ट्र है, इन्हीं में से कोई बाकी कौरव जो थे, दुर्योधन था, वो है, इन्हीं में कोई कारण है। तो ये तो महाभारत का खेल मंचन वहां कर रहे हैं, इनको हमसे कोई मतलब नहीं है। मेरे साथ कितना भी अत्याचार हुआ होगा, अगर मैंने कहीं लिखा, कहीं उसकी अगर कोई आवाज भी सुनी गई हो कभी आज तक, रजिस्टर भी नहीं होता, ज्यादा ज्यादा हुआ होगा तो एक चिट्ठी एक्नॉलेजमेंट की आ गई, आ गई हो गई, उसके अलावा कोई, कोई एक्शन करता नहीं, क्योंकि एक्शन करने की किसी की इच्छा ही नहीं है, वो इस इच्छा से आए ही नहीं है, वो तो अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए आए हैं। इसलिए भी बात अच्छी हो या बुरी हो, कितनी इंपॉर्टेंट बात है कि हमारे जो न्यायिक व्यवस्था है उसके जितने सिद्धांत है उनको रिवाइज किया जा रहा है, और आप वहाँ झगड़ा कर रहे हैं, करने नहीं दे रहे हैं उसको, और उसको बाहर निकाल दिया तो बाहर आके नकल निकाल, नकल कर रहे हो, अध्यक्ष की नकल कर रहे हो, क्यों? इसका मतलब अर्थ तुम में से एक भी व्यक्ति यहाँ बैठा हुआ ऐसा नहीं है जो समाज के बारे में सोच रहा है। तुम सब अपने बारे में सोच रहे हो, तुम सब वो व्यक्ति हो, हिटलर हो, छोटे छोटे हिटलर। क्योंकि हिटलर जगता ही इसलिए है क्योंकि सीधे अच्छे लोग चुप रहते हैं। ये कहा था आइजनहावर ने। हिटलर इसलिए नहीं बनता कि उसमें ताकत थी। अरे हिटलर तो छोटा सा आदमी था, कोई भला चंगा आदमी उसको थप्पड़ मारे तो नीचे गिर जाएगा। हिटलर इसलिए हिटलर बना कि जितने उस समय के अच्छे लोग थे वो चुपचाप देखते रहे, उन्होंने कुछ बोला नहीं। वो जानते थे ही गलत है, पर वो बोलते नहीं। आज भी समस्या वही है, आज अच्छे लोग बोलते नहीं, वो कार्यरत होते नहीं, वो इस व्यवस्था को सुधारने के लिए आगे आते नहीं। तो ये जो उच्छृंखल लोग हैं समाज में, वही फिर राज करेंगे। रादर जो समाज है वो इन लोगों के द्वारा गलत काम करवा के अपना भला करने के उसमें चला जाता है। भगवान की दया से मुझे तो कभी आज तक कहीं भी किसी काम के लिए किसी राजनीतिज्ञ की आवश्यकता नहीं पड़ी, और भगवान जो समय बाकी है कभी ऐसी परिस्थिति क्रिएट न करे कि मुझे इन राजनीतिज्ञों की आवश्यकता पड़े या किसी के पास जाना पड़े।
लेकिन अत्यधिक लोग मैंने देखा है अपने सर्विस के जीवन में, अत्यधिक लोग सिर्फ राजनीतिज्ञों के पीछे अपना काम करवाने के लिए, प्रमोशन लेने के लिए, पोजीशंस लेने के लिए, ये करने के लिए, वो करने के लिए भागते रहते हैं और वो लोग सक्सेस भी होते हैं। यह सबसे बड़ी गलत बात है। एक बड़ा परिवर्तन जो लास्ट में मैं कहूंगा, जब मैंने सर्विस ज्वाइन की तो हर साल कोई भी सर्कुलर अगर फेलोशिप के लिए या प्रमोशन के लिए किसी के लिए आता था तो एक सर्कुलर उससे पहले आता, उसके नीचे लिखा होता था सर्कुलर में, किसी भी रूप में अपनी पैरवी करने को या किसी अधिकारी को संपर्क कर करना अधिकार है, संपर्क करना गलत है, उसके लिए आपको दंडित किया जा सकता है, आपकी एप्लीकेशन को कैंसिल किया जा सकता है। ये मैं सेवेंटीज की बात बता रहा हूँ। हर सर्कुलर जो सेंट्रल गवर्नमेंट से आता था नीचे लिखा होता था साफ शब्दों में, अंग्रेजों के टाइम से लिखा आ रहा था कि ये इतनी पोजीशन निकली है या फेलोशिप्स निकली हैं या इतनी जगह है, जो कुछ भी है आप इसके लिए अप्लाई करें, लेकिन इससे संबंधित किसी भी व्यक्ति से संपर्क करना अपराध है और आपकी जो भी एप्लीकेशन होगी अगर आपने ऐसा प्रयास किया तो वो कैंसिल कर दी जाएगी। ऐसा हर सर्कुलर के नीचे लिखा होता था, लेकिन लोग फिर भी करते थे, पर कम से कम लिखा होता था। वो ब्रिटिश परंपरा चली आ रही थी। आज तो रखा रहता है नीचे कॉन्टैक्ट पर्सन कि भाई आप किससे बात करें। फेलोशिप पे किसी का सर्कुलर आता है, बहुत बार देखता हूँ नीचे लिखा होता है कॉन्टैक्ट पर्सन, किस व्यक्ति से आप बात करें। अब कहने को तो कहते हैं जी हम तो इसलिए लिखते हैं कि आपको कोई समस्या हो रही है, एप्लीकेशन नहीं हो रही है या दे रही है भेज रही है, तो इसलिए उसके, लेकिन वही एक सबसे बड़ा कारण बन जाता है उसके लिए लोगों को अप्रोच करने का, और नती, फिर नतीजा वही होता है, वही होता है। तो ये सारी व्यवस्था का दोष जो है वो इस पर है कि हमने हमारी, देखिए शासन में डेमोक्रेसी बिना न्यायगत और बिना सौहार्द के और बिना नियमों के और बिना सद्भावना के डेमोक्रेसी इज ऑलवेज फेल्योर।
डेमोक्रेसी को सफल होने करने के लिए समाज के एथिक्स, नियम और कानून वो प्रिवेल करने पड़ेंगे, उनको मानना पड़ेगा। और समाज के साथ में एक सद्भावना, चाहे वो किसी एजुकेशन के थ्रू हो या परिवार के थ्रू हो, वह बहुत ज़रूरी है। लेकिन आज नए तो कहीं पे परिवार से कुछ सीखने को मिलता है, न समाज को सीखने से मिलता है, न स्कूल से सीखने को मिल रहा है। कहीं भी कोई एथिक्स बताने वाला तो है ही नहीं। तो फिर यही सब होगा। आप इसे देखें और आनंद लें। धन्यवाद।